नवश्कार बहुत स्वागत है आपका स्पीड नियूज में, मैं हूँ आपके साथ अमंदीब खबरे दिखाएंगे आपको फटा फट अंदाज में, लेकिन इससे पहले रुख करेंगे गौालियर का जहां से बड़ी खबर सामने आ रही है और इस वक्त की बड़ी खबर आपको गौालियर से बता दे, जहां सरकारी जमीन को लेकर दो पक्षो में मार पीट हुई है दोनों पक्षो के लोग ठाने पहुंचे हैं और इसकी तस्वीरे आप हमारे टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस प्रकार बेरहमी से महिलाओं को पीटा जा रहा है और इसकी तस्वीरे आप हमारे टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं देखे किस प्रकार कितनी बेरहमी से महिलाओं को पीटा जा रहा है और इसका वीडियो हमारे टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं गौालियर से इस वक्त की बड़ी ख़वर आपको दिखा रहे हैं जहां जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों में विवाद हो रहा है महिलाओं ने शिवराज सरकार से पट्टे मिले हैं इसके बाद भी दो पक्षों में जमीन विवाद को लेकर मारपीट हो रही है जमीन देन जा रहे हैं ये दिल दहला देने वाला मामला ग्वालियर से जहां जमीन विवाद कुले कर दो पक्षों में जमकर विवाद हुआ और इसके बाद मामले की जांच में पुलिस जुट गई है और बड़ी खबर आपको बता दें ग्वालियर से जहां सरकारी जमीन को लेकर दो प की जा रही है और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवात दातास सागर शर्मा जुड़ गये हैं सागर जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों में विवाद हुआ है बड़ी ही बेरहमी तरीके से महिलाओं की पिटाई की जा रही है वाक्या बताईए कि कापी मार फीड की गई है और मैलाओं के बाल केचने का या वीडियो भी लगातर सोसल मीडिया पर बाइल हुआ है जिसके बाद जासी दूर्थाना पुलिस ने कारवाई करते हुए दो लोगों को एरासत में भी ले लिया है भाई मैलाओं का जो पिर्द मैला है उनका क्या आरोप है कि इस जमीन पर हम अपना निर्मार कर्रह ईएते हुआ या जमीन के पग्टे तीन साल पहले मुकमंतिरी सभरासी सरकार की योज़ना के दोरा हमें दिये गएते और इन पर निर्मार कार आज जारी कर रहाएते कभी कुछ लोगों के दौआरा दूसरे गाओं के लोगों के दौआरा तीन लाग रुपए हमसे मांगे गए और तीन लाग रुपए नहीं देने की दसा में हमारे साथ में मारपिट की गई सागर कहीं ने कहीं बड़ी गुंड़ा गर्दी देखी जा रही है जब शिवराज सरकार ने खुद महिलाओं को पटे बाटे हैं उसके बाद भी तीन लाग रुपए की वसूली की मांग महिलाओं से की गई इसमें किस प्रकार की कारवाई पुलिस प्रशासन ने की है वही बाद सबसे आक्टे जनक बताई जा रही है जहां पर महिलाओं के बाल केचने से लेकर महिलाओं के साथ में कावी मारफिट की गई है और सबसे बड़ी बात है कि जो महिलाओं को सरकारी पटे उपलत करवाए गई थे उसके बाब जूदब उन पर निर्मार कर रही थी उसी समय तील लाग रुपए मागने की बात सामने नजर आ रही है तमाम जानकारी के लिए धन्यवास सागर आपका तो बड़ी ख़बर आपको गॉलियर से बता दे जहां जमेन विवाद को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया विवाद इतना बढ़ गया कि महिलाओं की जमकर पिटाई कर दी गई बड़ी ही बेरहमी से उनके बाल खीचे गए इसके बाद पुलिस ने बाल खीचने वाले महिलाओं के साथ विवाद करने वाले दो आरोपियों को हिरासत में भी लिया, इसका वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हुआ, आपको बता दे महिलाओं को शिवराज सरकार की तरफ से जमीन का पट्टा मिला था, महिलाएं निर्मान कर रही थी, और इसी को लेकर दूसरे गाओं के कुछ लोगों ने महिलाओं स झाल